नमस्कार, मैं नेनका गांधी, आज आपको बोन चाइना के बारे में बताना चाहती हूँ बहुत साल पहले मैं श्रीलंका गए थी, वहां मेरे मेजबानों ने मुझे जाते वक्त एक बोन चाइना का डिनर सेट दिया मैं बहुत खुश थी, उस डिनर सेट के नीचे बोन चाइना जरूर लिखा था, लेकिन दूसरों की तरह मैंने ये सूचा कि बोन चाइना का मतलब यह है, कि जो पॉसलिन जिससे प्लेट बने थे, वो पतले भी है और बहुत कीमती भी है, इसका मतलब है कि बोन चाइना के है और कौन सी हड़ी, गाए, बैल और भैस, अब वो डिनर सेट किसी ट्रंक में बंध है, क्योंकि शरम के मारे मैं किसी को दे भी नहीं सकते हूँ, बोन चाइना एक खास पॉसलिन है, जो हड़ियों से बनता है, जो सफेध है और जो अर्ध पारदर्शी है, इसको पहली दफा इंगलंड में बनाया गया था, क्यों बनाया गया था, चीनी मिट्टी सबसे पहले चाइना ने बनाया, इसलिए तो उसे चीनी मिट्टी कहते है, इंगलंड में बहुत लोग चीनी मिट्टी को पसंद करते थे, प्लेट बनाने में, तो वहाँ के जो बड़े-बड़े कंप उसने 1748 में सबसे पहले हड्डियों को इस्तमाल करना शुरू किया प्लेटे बनाने के लिए अब क्यूंकि उसके प्लेटे बहुत अच्छे निकले तो सारे कंपनीज सबसे पहले फिर उसके बाद अन्य ऐसे बड़े बड़े कंपनी मिंटन वेज्वूड सबने ये शुरू किया कि वह कटल खानों से सारे हड्डियां लाते थे उनको राक जला करके बनाते थे और फिर उसके बाद उनके प्लेटे बनाते थे इन्होंने ये काम शुरू कर दिया और जो इंगलन करता था वो हिंदुस्तान ने तो करना ही करना था तो हमने भी शुरू किया यही हड्डियों को इस्तमाल करके बोन चाइना बनाना Bone China को हम कैसे बनाते हैं? सबसे पहले कतल खाने से हद्या लाए जाती है, फिर उनसे मास उतारा जाता है, उसके बाद उनसे गोंध निकाला जाता है, जो गोंध के लिए इस्तमाल किया जाता है, उसके बाद 1000 degree centigrade में उनको सुखाया जाता है, फिर उसको पीस करके उसमें अन्य पदार्थ मिला लेते हैं, पानी मिला लेते हैं, और फिर उसके साथ क्रोकरी बना करके उस क्रोकरी को भटी में पकाते हैं, तब जाकर के आपकी टेबल पर पहुंच जाता है, इस देश में बहुत सारे क्रोकरी की उपर बोन चाइना नहीं लिखा जाता है, क्योंकि वो सोचते हैं कि शायद शाकाहरी इस पर खाएंगे नहीं, मैं आपको एक करीका बताती हूँ, जिससे आपको पता चल जाए कि ये बोन चाइना है कि नहीं, आप प्लेट को उठाईए, लाइट की तरफ रखे और उसके पीछे अपने उंगलिया आत्रा है, उतने ही महंगी बोन चाइना होगी, अब कुछ लोग जो ये प्रोग्राम देख रहा हैं, वो ये कहेंगे कि हमने तो नहीं मारा गायबहस को, ये सब जाया चले जाता, इसलिए जब हम बोन चाइना पर खाते हैं, हम कोई बुरा काम नहीं करते हैं, ये गलत है, इस देश में बहुत सारे जानवर, पचास फीसदी जानवर अपने मास के लिए नहीं मारे जाते हैं, वो अपने हड़ियों के लिए मारे जाते हैं, जो हर काम में इस्तमाल होता है, यहां तक कि उनके अंतरियों के लिए भी मारे जाते हैं, जो वर्प में इस्तमाल होता है, गाई और बैल की हट्या की जिम्मधारी आप पर है अगर आप बोन चाइना पर खा रहे हैं तो समझ लो आपके क्रॉकरी के लिए हजारों जानवर बे रहमी से कतल किये गए हैं अगर आप खरीते ही नहीं तो बोन चाइना की कार खाने बनाते ही नहीं फिर जो पहले चीनी के बतर बनते थे वो भी बहुत सुन्दर हैं उन पर क्यों नहीं आप खा सकते हैं अगर मैं आप से यह कहूं कि आप गाई की हड़ी पर खाना खालें या चम्रे पर खाना खालें तो आप कहेंगे छी-छी-छी-छी-छी मगा आप बोई तो खा रहे हैं गाय की हट्डी पर चम्रे पर कतल किये हुए जानवरी